हेलो एवरीवन, मैं हूं Bharat Kumar. पिछले video में मैंने आप लोगों को बताया था डेसिमल और डेसिमल प्लेसेस, उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट था मैंने बता दिया। अब देखिए कंपेयरिंग, कंपेयरिंग ऑफ decimal, ठीक, ये कंपेयरिंग हर में हो, सभी चैप्टर हम लोग पढ़ते जा रहे हैं, जैसे इंटीजर्स में पढ़े थे, फ्रैक्शंस में, फिर डेसिमल में, आगे रेशनल नंबर सब में भी पढ़ेंगे। कंपेयर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए क्या करना है कंपेयर करने के लिए, सबसे पहले आप convert given decimal into like decimal. Like decimal आप लोग जानते होंगे। और first compare the whole number part, इस तरह से ये आपको बहुत सारे स्टेप है, मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे ये मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया, यहाँ 21.63 है और यहाँ 51.326 है। ओके, देखिए फर्स्ट मैथ स्टेप के अकॉर्डिंग आप जा रहे हैं तो पहले आप लाइक में कन्वर्ट कर लीजिए। तो लाइक में कन्वर्ट करने के लिए मतलब दोनों डेसिमल में डेसिमल प्लेसेस क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। इसका डेसिमल प्लेसेस 3 है, इसका डेसिमल प्लेसेस 2 है। तो आप ऐसा कुछ करें कि डेसिमल प्लेसेस दोनों का सेम हो जाए और वैल्यू भी चेंज नहीं होना चाहिए। ओके, तो इसमें से कुछ नहीं करना, इसमें जो डबल डिजिट है इसके राइट, एक्सट्रीम राइट, मतलब एक्सट्रीम राइट मीन्स बिल्कुल राइट में आप जीरो पुट कर सकते हैं। देखिए अब इसमें भी 3 डिजिट हो गया, इसमें भी 3 डिजिट हो गया, डेसिमल प्लेसेस इक्वल हो गया, बोथ आर लाइक decimal. तो लाइक में कन्वर्ट हो गया। First we compare the whole number part, तो होल नंबर पार्ट में यहाँ 21 है और यहाँ होल नंबर पार्ट में 51 है। जिसमें होल नंबर पार्ट ग्रेटर होगा वही ग्रेटर डेसिमल हो जाएगा। तो ये 51 ग्रेटर है तो आप इसमें ऐसा लगा दीजिए, समझ गए। इसमें देखिए लाइक में कन्वर्ट करेंगे, 3 डिजिट है, यहाँ 0 हो जाएगा। तो होल नंबर पार्ट कंपेयर करते हैं तो होल नंबर पार्ट तो इक्वल हो गया, सेम हो गया। उसके जस्ट बाद आप डेसिमल पार्ट में एंटर कीजिए, तो डेसिमल पार्ट में आपको टेंथ डिजिट को ऑब्जर्व करना है। तो टेंथ डिजिट तो दोनों जगह सेम हो गया, फिर नहीं हुआ। फिर हंड्रेड डिजिट को ऑब्जर्व कीजिए, ये भी सेम हो गया। फिर थाउजेंड डिजिट को यदि आप ऑब्जर्व करते हैं तो इसमें थाउजेंड डिजिट क्या, थाउजेंड डिजिट क्या है, ग्रेटर है, तो आपको ये ग्रेटर हो गया। ओके ओके नेक्स्ट जो है वो है कन्वर्जन से ये डेसिमल को आप फ्रैक्शंस में कैसे कन्वर्ट करना है। देखिए जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने लिया 0.5, सॉल्यूशन करके आप 0.5 को पहले लिख लीजिए और पॉइंट को रिमूव करना है। पॉइंट के बाद जितने डिजिट होते हैं वन बाय वन तो सब में होगा और उतने जीरो क्या कर देना, पुट कर देना। तो इस तरह से डेसिमल हट गया, फाइव बाई टेन हो गया, ये टेन है और फाइव टू जा टेन, इस तरह से वन बाई टू आंसर आ गया। अगला जो एग्जाम्पल है वन पॉइंट सेवन फाइव है, तो डेसिमल को रिमूव रिमूव कीजिएगा आप, तो यहाँ सेवन फाइव डबल डिजिट था तो डबल डिजिट डबल जीरो आ गया। इस तरह से आप फाइव से कैंसिल करेंगे, पहले सेवेंटी फाइव को डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव को तो थर्टी फाइव होगा, और फाइव से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, अब फिर फाइव से ये कैंसिल हो जाएगा तो सेवन होगा, सेवन फाइव जो, और फाइव से ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे तो फोर हो जाएगा, तो फोर बाई सेवन, और मिक्स में आप कन्वर्ट करेंगे तो one and three by four होगा। ओके, एक मैं एक दो क्वेश्चंस मैं बता दूं इस पर। कह रहा है एक्सप्रेस 536 पैसे, 536 पैसे as a rupees using decimal, इसको रुपीज़ में कन्वर्ट करना। तो 536 पैसे रुपीज़ में कन्वर्ट करने के लिए आपको 100 से डिवाइड करना होगा। तो 100 से जब डिवाइड करते हैं तो देखिए इसको आप चाहें तो जो सिंपल मेथड होता है इस तरह से भी डिवाइड कर सकते हैं, बट ऐसे नहीं करना। जब 100, 10 और 1000 से डिवीज़न का आगे प्रोसेस इसका आपको डीपली बताऊंगा आगे, फिलहाल अभी शॉर्ट में देखिए। डबल ज़ीरो है तो राइट साइड से डबल डिजिट काउंट करके आप क्या करें, डेसिमल पुट कर दीजिए। तो यहाँ थ्री सिक्स यहाँ हो जाएगा कितना, ये पॉइंट हो गया, तो 5.36 और ये रुपीज़ का सिंबल लगेगा। इसको हम ये भी पढ़ सकते हैं कि फाइव रुपीज़ थर्टी सिक्स पैसे, जैसे आपको यहाँ पर एटी एट पैसे होगा, रुपीज़ में कन्वर्ट करना है तो एटी एट बाई हंड्रेड करेंगे, और ये आपको डबल ज़ीरो है तो इधर से डबल डिजिट काउंट करके एट एट रहेगा ही और यहाँ पॉइंट हो जाएगा, ज़ीरो लगा दीजिए और आगे पीछे रुपीज़ का सिंबल लगेगा। अंडरस्टैंड। नेक्स्ट जो है कह रहे arrange the 4.6, 7.4, 4.58, 7.32, 4.06 in ascending order. Okay, तो और कन्वर्ट करने के लिए, अरेंज करने के लिए सबसे पहले आप इसको किसमें, डेसिमल जो गिवन डेसिमल है उसको लाइक में कन्वर्ट करिए, क्योंकि कंपेयर में मैंने बताया था जो पहले लाइक में कन्वर्ट करना है। तो first come, convert given decimal into in like decimal या इनटू लाइक डेसिमल। ओके, तो देखिए इसमें maximum number of decimal places कितना है, टू, दो से ज़्यादा डिजिट नहीं है डेसिमल पार्ट में। तो यहाँ 4.6 था तो 4.60 मैंने कर दिया, सेवन सेवन पॉइंट फोर था तो 7.40 हो गया, 4.58 और 7.32 और 4.06 ये पहले से ही डबल डिजिट था, मैंने सिर्फ इस दोनों में चेंज किया, क्या है ना। अब देखिए आपको ascending order में अरेंज करना है, तो ascending order तो आपको क्या होता है कि ascending order में तो स्मॉलेस्ट लार्जेस्ट की तरफ ले जाते हैं वैल्यू को। तो पहले होल नंबर को कंपेयर करते हैं, तो होल नंबर में आपको क्या है, यहाँ पे फोर है, सेवन है, फोर है, सेवन, तो सेवन वाला तो ज़्यादा ही है, तो फोर वाला एक नंबर ये है, एक ये है और एक ये है। होल नंबर आपको क्या हो गया, इक्वल सेम हो गया ना। तो आप टेंथ प्लेस पे जाइए, टेंथ प्लेस पे यहाँ सिक्स है, यहाँ फाइव है और यहाँ जीरो है, मतलब ये क्या हो गया आपका छोटा हो गया, सबसे छोटा, तो फोर पॉइंट जीरो सिक्स हो गया, ये हट गया, ठीक है, क्योंकि इसको मैंने लिख लिया। अब आपको इस दोनों में कंपेयर करना है, इस दोनों में टेंथ प्लेस पे क्या है, यहाँ सिक्स है और यहाँ फाइव है, तो ये, ये इससे ये छोटा हो गया तो ये फोर पॉइंट फाइव एट हो गया। फिर आपको ये फोर पॉइंट सिक्स, देखो ये मैंने पहले यहाँ लिखा है इसको जो यहाँ था, तो फोर पॉइंट सिक्स जीरो हो गया।
उसके बाद सेवन वाला जो था सेवन पॉइंट फोर ज़ीरो और सेवन पॉइंट थ्री टू, तो सेवन सेवन इक्वल है, फोर की जगह यहाँ भी थ्री है तो ये आपको छोटा हो गया, तो सेवन पॉइंट थ्री टू देना है, ठीक है, सेवन पॉइंट थ्री टू है, है ना। फिर यहाँ पे सेवन पॉइंट फोर ज़ीरो है और ये इस तरह से सिंबल इसलिए कि इधर वाला छोटा है, इससे बड़ा ये हो गया। फिर क्या है कि ये लाइन मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये आपका क्वेश्चंस नहीं है, आप इसमें कोई कोई नंबर्स को लाइक में कन्वर्ट किया था ना, तो उस जीरो को हटा करके दोबारा इस लाइन को लिखा गया, सेम टू सेम जिस जगह पर है उसी जगह पर लिखा गया। थोड़ा सा मैं यहाँ इस लाइन से उस लाइन कर दिया था तो ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं होइएगा आप लोग। तो यहाँ देखिए 4.06 है, यहाँ भी 4.06 है, 4.58, 4.58, 4.60, ये जीरो तो लाइक में कन्वर्ट करने के लिए ही दिया था ना, तो जीरो हटा दिए तो 4.6 हो गया। ओके, अब देखिए 7.32 है तो 7.32 है, सेवन, सेवन पॉइंट फोर जीरो, जीरो तो एक्स्ट्रा दिए थे तो उसको हटा दिए तो 7.4 हो गया। ओके, video को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, फिर से दोबारा यदि समझ में ना आए तो। ओके, अब आप लोग एक्सरसाइज थ्री एक थ्री ई को कंप्लीट कीजिए और जो भी प्रॉब्लम्स होगा पूछा कीजिए। Okay, thank you.